तो वो ये बता रहे थे कि कश्मीर में इतनी हालत खराब थी हमें ऐसे ही रहना है एकता के साथ कि आगे कभी ऐसी किसी के साथ सिचुएशन ना हो तो नमस्कार दोस्तो राजबी ये ब्राजील वारे में एक बरफिट से आप सभी कहार्थिक स्वागे थे तो दोस्तो आज कश्मीर फाइल्स का ट्रेलर आया है कश्मीर फाइल्स का ट्रेलर और फिल्म का मुझे काफी दिनों से इंतजार था ये पिछने महिने 26 जनवरी को र बखती हैं और ये 1990 में जो कश्मीरी पंडित जैनोसाइड हुआ था और हमारे भाई बैनों को उनके ही घरों से उनके ही स्टेट से निकाल दिया गया था उसके ऊपर ये फिल्म बनी है और देखते हैं हम इसके ट्रेलर को रियक्ट करेंगे और आपको रिव्यू भी देंगे कैसा है और ये भी बताएंगे कि भाईया ट्रेलर से ये फिल्म देखने लाइक लग रही है कि नहीं ठीक है तो प्रड्यूस बई जी स्टूडियोस ठीक है तो अभी हम इसके ट्रेलर को चालू करते हैं 18, 19, 20, 21, 23 आपर एक इलजाम है कि आपने धेर सारे काश्मीरी पड़ितों के जानली है किने लोगों मारा हुआ आपने हैं 20, 25 अगर वो आपसे कहते कि अपने सबेबाई को मार दे तो मार दे तो आपसे आपकी मागों मारने के लिए कहते हैं तो मार दे ते मार दे ते उसके सामने हम आपनी माजी की कोई बात नहीं करें तरचकर मतलब नो मेंशन आपकसरस नो एकसरस नहीं जैनुस है कि इंदेखो कॉन है कृष्णा कृष्णा कश्मीर यारिमेंग। कश्मीर चाहिए अनुखी निजिए याजिकाट बाति घ्रिंदीन का लिए भी गोरी सिर्वाठी जाओंकिष्ट। जब कुछी माद्गट इन करेंग रग्याद। क्श्मीर बाओं और उन एक ही हाल अल जाओं। वानेभी शेकरवाथ Gi då July 2, मैं देखि सकति देख की तस्तिर का जिसके इपास ही डिदो फिरफ ا wackust कंडकी मालतिक्ष लतिक्स कबस ठेकिया विनाथ ऐस रिगो, पॉल वाथ किरद से माया रभाठी तुम पर नहीं पद्मुश्री तुम पर नहीं पद्मुश्री तुछे ऐसे ही मिला नहीं? पद्मुश्री आपको संकार लें खामोच नहीं के लिए आजादी इसे स्वांद टेरेशा है इस अन्थरम अफ रेकश्मी एशाखे लेचर लेड़ बन अफ रिडिया तुम तुम पर भाणिये साफिप आज रखाएंगे लिए अलगाएंगे व्यू की वड़ाईगे अन्यू शाखे लेड़े मंदीती नहीं थागएंगे क्यों अन्यू में आपकूस्टी काँप यागए चाहे उसके ये आप क्यों ना लगाएंगे वीड़ाएंगे। यह दो लुख आप जश्टिस भिसमा हुआ उनका बर्ड़ीट तो को वाफ पस अपने जगर कश्मीर जाने का भूगा मिलेगा इसे प्षिस लाज़। तो दोस्तों ट्रेलर हो गया है और बहुत ज्यादा इमोशनल है ट्रेलर हक्ता है वो होते हैं मेरे पहले बिल्कुल वो यह जिती है नहीं आरही क्या क्मेंट कर ओंब बस यह कम हो वाइलेंस दिखाया है फिल्म में क्योंकि वाइलेंस हुआ था सच में ऐसे हुआ था और सही जो चीजें हुई थी उनको उन्होंने दिखाया जो चीजें हुई थी उस समय तो जैसे भागने का कह दिया था उन लोगों को वश्मीर छोड़ दो और हत्या बलातकार सब कुछ को वह कि वह की मूव्मेंट कर सकतेुके कश्मीर में भी तो बिलकुल सही था कश्मीरी पंडीतों हत्यार को मिला भी हूँ और मुझे यही बताया गया था मैं एक गञा मैं को चोड़ने गया था और एक और लड़का था वो अपनी मंवी पो चोड़ने आ जा तो तोLord का मCause लिए कि कशिमीर में इतनी हालत खराब थी कि कि जब इंडिया पालद मेंज होता ता और पाकिस्तान हार जाता था पाकिस्तान को हुआ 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 बहुत बहुत बुरह खुरह… मैं क्या बता हूँ आपको। ट्रेलर पर तो कुछ कुछ भी मैं ना रिव्यू कर पा क्ला में!! मैं ब्ल्ख को गया वह ट्रेलर देख कर कि कि अग् longest गया? क्या सिट्यूएशन थी? और उस समय उन लोगों का किसी ने साथ भी नहीं दिया कोई पुलिस नहीं थी, कोई फोर्स नहीं थी और कोई सरकारों ने किसी ने साथ नहीं दिया बहुत खराब समय बीता है, बहुत खराब समय देखा है हमारे लोगों ने और आज वो सिचुएशन नहीं है और हमें ऐसे ही रहना है एकता के साथ कि आगे कभी ऐसी किसी के साथ सिचुएशन ना हो यह फिल्म जरूर देखिएगा ट्रेलर पास है बिल्कुल और बहुत मैं बता रहूं मेरे पास शब्द नहीं है वो वाइलेंस और उनके सिचुएशन देखके है न एक्स्ट्रीमिस्ट मुवमेंट हो गया और हाथियार उठाने लगे कि आजादी आजादी तो वह आजादी वालों को तो है ना पहले ही जवाब मिल चुका है उनको और तीमसु सो सत्तर हट गया था तो वह तो जबर जस्त काम हो गया है ना अभी बस पियो के बागी यह लेना तो दोस्तों कमें हो रहा है यह जाब मेरा अभी भी वैसे हूं है यह फिल्म जरूर देखिएगा मैं फिल्म भी देखूँगा और मैं पूरा ट्राय करूंगा कि फिल्म का भी रिव्यू लेक्याओं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कमेंट करके बताएए वीडियो कैसा लगा और आप फिल्म देखने वाले हैं क्या जय हिंद भारत माता की जय बंदे मातरा